तो इसी देवाबा ने आज विशेच गल जो गुद्ली चलाई हैं बच्चों के लिए कि बच्चे प्यूरिटी की पविद्रता की रायोती को धारण करो और रियलिटी की पविद्रता की परस्नारिटी को धारण करो और रियलिटी की रायोती को धारण करो तुम यह रात में स सच्चा सोना बाबा क्यों कहता है हमको क्योंकि जो सच्चा सोना होता है उसमें मोल्ट होने किताबत होता है यह बाता है क्यों कहले बैंती है ने सच्ची नहीं होती है इसमें खाद बड़े ही होती है अगर सच्चे सोने की ब्यागर बनाएगे ना ऐसा करेगे तो उसका तुचुरो हो जाएगे वो एकड़ मोल्ड हो जाएगे तो बाबा हम बच्चों को सच्चा सोना बनाता है अरताती हमारे अंदर मोल्ड होने की शक्ति बता है तो जितना जितना हम Mold होते हैं वह रियर GOLD होता है तो Mold होने की ताकत बाबा के द्वारा हम बच्छों के अंदर आती है नहीं, तो Mold कोई और अंप समझता है नहीं कोई कम हूँ कैं पर अंतुर बाबा कहता है, नहीं, तुम सभ मेरे बच्चे हो सब एग हो और एग दे बच्चे हो तो इसी लिए अपने जीवन को परिवर्दन में लाने के लिए हमें इन बातों को जीवन में धारण करने की अप्शक्ता और जितना जितना बाबा ने जैसा का कि ये जो धारण हैं इसको प्रेक्टिकल में लाने के लिए बाबा जो हमें यान भोजन को यान अम्रत को जो बाबा हम बच्चों को देता है यान प्रतत देता है उसका हम जितना जितना विचाच साधर बंतन करते हैं उतना उतना हो हमें वहाजम होता जाता है, प्रक्षिकल में आता है, सुनने में तो बड़ा ज़या आता है, पर आद उसको जब धारन पर लेके तब और ही बज़या होता है, और वो धारन तब ही होता जाता है, घड़ी-घड़ी उसको अंदर ये अंदर पिवाइस करो, रिवाइस करने से एक realization की भी शक्ति आती है, जब तक आप रिवाइस नहीं करेंगे, तो रिलाइजेशन भी शक्ति नहीं आईगी, महसूस तापी शक्ति नहीं आईगी, कोई बात एको किसी को घड़ी, घड़ी, घड़ी काओ तो क्या होता है, उसका असर होता है, बापने छोटे बच्चों के असर, मदलन्स का omdeesh बथाता था, किसी को कोई सुझदा हो, यह बच्चा बहुत मस्नी करता था, उसकी माा ने बोला, तु बैएस है, बोला में बैएसु, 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 । बैएसु, औरे बाल निकाल, तरवाजी पटे तो थार्भी में ओ, पाप बुर्ला इंगे विसाल बता